दोस्तों नमस्कार। दोस्तों अभी रात के बारह बज चुके हैं और बाहर टेम्परेचर माइनस में हो रहा है, माइनस दो डिग्री इस समय टेम्परेचर हो रहा है बाहर का। और ये जो छोटा सा कुत्ते का बच्चा है, बाहर बहुत चिल्ला रहा था। तो जब मैंने इसकी आवाज़ सुनी तो मैं बाहर गया, तो ये बाहर जो है ठंड से कांप रहा था। तो मैं जब इसको अंदर लाया तो ये यहाँ पे झाड़ू के पास जब मैंने इसको यहाँ पे लेटाया थोड़ा कपड़ा बिछा के, तो ये झाड़ू चबाने लगा। तो मुझे पता लगा कि इसे भूख लग रही है, मुझे ऐसा महसूस हुआ। तो मैं इसके लिए जो है मेरे पास रस था यहाँ पे रखा हुआ, तो मैं रस लेकर आया और इसको देने लगा। देखिए कैसे खा रहे हैं रस, बहुत भूख लगी है बेचारे को। अभी मेरे पास दूध नहीं है, नहीं तो मैं इसको दूध भी पिलाता यहाँ पर, लेकिन मैंने इसको रस दे दिए हैं और ये इसकी भूख ज़रूर इनसे मिट जाएगी और ये रात को आराम से सो सकेगा। और साथ ही साथ थोड़ा बिस्तर भी रख दिया है। तो ठीक है दोस्तों, अब मैं इसको जो है आराम से सुलाऊंगा और सुलाने के बाद जो है अपने आप भी सो जाऊंगा। और इसे आज मैं कमरे के अंदर ही रखूँगा और कल से इसका कुछ देखता हूँ, अगर कोई परमानेंट जुगाड़ हुआ सुलाने का और खाने पीने का वो भी करूँगा, दूध इत्यादि इसको कल खिलाऊँगा मैं। अभी आज इसको रस से ही काम चलाना पड़ेगा। देखिए ये बेजुबान है दोस्तों, ये कुछ बोल तो नहीं सकता क्योंकि इसको बाहर बाहर बहुत ठंड लग रही थी। मुझे भी अभी मैं बाहर बैठा हूँ तो बहुत ही कांप रहा हूँ अंदर, जबकि मैं कमरे के अंदर भी हूँ और बाहर माइनस में टेम्परेचर हो रहा है। ये ठंड से कांप रहा था और साथ ही साथ भूख से भी बिलख रहा था। देखिए कैसे ये रस खा रहा है। तो दोस्तों ठीक है, अब मैं सोने जाता हूँ। और ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। देखिए कितना भूख लगी है इसे, कैसे इसने खा रहा है दोस्तों, भूख से ये पूरा तड़फ रहा था। अभी देखता हूँ अगर कुछ और मिला तो इसके लिए वो भी खिलाऊंगा इसको। अभी मेरे रस खोल दिए हैं, ले ये ले ले, हम्म, यहाँ रख रहा हूँ मैं, ठीक है, खा लेना इसे। पीछे भी पड़े हैं देख बहुत सारे रस, और ले आऊँगा, ठीक है। ठीक है दोस्तों।